असलाम वालीकुम, वल्कम है आप सभी का इस नई वीडियो में, तो आज का इस वीडियो आप सभी करने डेट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टन रहने वाल है, इस वीडियो में हम बात करेंगे, जेके बॉपी के कौन से application form जब वो आने वाले एक दो दिनों में जिनके registration शुरू होने जा रही है, उनके बारे में मैं आपको इस वीडियो में update दे दूँगा, वीडियो आपको पूरा end तक देख लेना है, चनल को भी सबस्क्राइब करें और टेलिग्राम ग्रूप हमारा जोइन करें लिंक उसके आपको description में मिल जाएगी, तो चली वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं क्या कुछ important information आप candidates के लिए है, तो आप सभी को पता है कि अभी जेकेबू भी लगातार application formals release कर रहे हैं, इस बीच यहां पर B.E.B.Tech किया registration कंप्लीट हो चुकी है, B.E.C. Nursing Paramedical Technology courses की registration कंप्लीट हो चुकी है, कल उसकी last date थी, तो आज यहां पर 12-based Paramedical Diploma जिसमें हमारा GNM भी आता है, ANM भी आता है, MRT भी आता है, Deformacy भी आता है, MLT भी आता है, Operation Threative Technician भी आता है, Physiotherapy का Diploma भी आता है, Medical Lab का भी आता है, बहुत सारे Diploma courses है, जिनकी registration की process आज शुरू हो चुकी है, तो आप अपना form आज सब्मेट कर सकते हैं, अगर आप हमसे fill-up करवाना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में WhatsApp नंबर मिल जाएगा, उस पर contact करके, अपने details हमें forward कीजिए, हम आपका application form submit कर देंगे, तो यहां पर हम पहले बात करेंगे, कि जो आने वाले दिनों में application form लगने वाले हैं, यहां पर आपको रहने वाला है, तो चले पहले देख लेगे हम आने वाले application form के बारे में, सबसे पहले 6 मई से आपके यहां पर दो registration की process शुरू होने जा रही है, एक यहां पर आपका 10th base paramedical diploma courses, और दूसरा यहां पर G&M lateral entry, अब दोनों की में eligibility आपको थोड़ सा समझा देता हूं, जो FMPHW और MMPHW courses हैं, उनके registration यहां पर 6 मई से शुरू होने जा रही है, और 26 उसकी last date रहने वाली है, FMPHW एक diploma है, MMPHW यहां पर दूसरा diploma है, दो diplomas यहां पर हैं, दोनों diplomas यहां पर 10th base, जिनका registration यहां पर 10th पास किया है, वो यहां पर in courses के लिए जा सकते हैं, या जिन्होंने आप भी 10th का exam दिया, वो भी in courses के लिए apply कर सकते हैं, इनमें आपको कोई भी in-trance नहीं होता है, 10th के markas के base पर in courses में आपकी selection हो जाती है, आपको कुछ भी यहां पर नहीं लगता है ठीक, तो इनकी जो registration होगी वो 6 मई से लगने वाली है, तो registration के लिए आपको जब form fill up करना पड़ेगा, जिसकी fee आपको 500 रुपी पे करना पड़ेगा, इंटरंस कुछ भी नहीं होगा, online आपको application form अपना submit करना है, जो आपकी personal registration हो जाएगी, documents वगरे के बारे में, मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा, या थोड़सा मैं थोड़सा अभी बता देता हूँ, इनमें आपको domicile certificate लगेगी, 10th की mark sheet लगेगी, अगर है तो ठीक नहीं है, तो कोई issue नहीं है, और इसके साथ आपको यहां पर date of birth certificate होनी चाहिए, 8th अगर आपके पास होगी already, अगर नहीं आपने school से ले सकते हैं, और category आपके पास कोई हैं, यहां पर लगा सकते हैं, duration का date दो साल का होता है, दो साल में आपका diploma complete हो जाएगा, यह तो हो गया एक course का, दूसरा यहां पर आपका G&M Lateral Entry, G&M Lateral Entry में जिन candidates को जाना होगा, एक होता G&M जिसके registration आज से शुरू होने जारी, एक होता G&M Lateral Entry, जिसके 6 से यहां पर registration शुरू हो जाएगी, इसके लिए जो application form होगे, आपके शुरू हो जाएगी, तो इसके लिए आपको 1000 fee pay करना पड़ेगा, इसके eligibility के अगर मैं बात करूं, जिन candidates ने FMPHW, MMPHW का diploma complete किया है, वह कही candidate जह हो G&M Lateral Entry के लिए eligible है, वह G&M Lateral Entry के लिए यहां पर अपना form submit कर सकते हैं, वह application form में, जिनके registration आने वाले दुनों में start होने जा रही है, जिनका update मैंने आपको दे दिया, eligibility जो मैंने आपको समझा दिया, documents भी मैंने आपको बता दिया, फिलहाल कोई confusion होगा, comment section में पूछ सकते हैं